एलो दुस्टो स्वागत आपके सीवेजिजी चैनल में तो दुस्तो आज की बीडियो में हम डिसक्स करेंगे बिक्रम उनिवर्सेटी के प्रैटिकल एक्जाम्स के बारे में जियां दोस्तों हम विक्रम उनिबर्सिटी के प्रेटिकल एक्जाम्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि विक्रम उनिबर्सिटी के प्रेटिकल एक्जाम्स कब से होने वाले हैं क्योंकि इसके पैनल तारिक आ चुकी है तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें तब ही आ आपके practical होते हैं, आपके जो project होते हैं, उनके जो अंक हैं, जल्दी से जल्दी university में submit करने के लिए university के द्वारा सभी college को यादिस दिया गया है, तो यादिस में क्या लिखा गया है, पूरी information को हम देख लेते हैं दोस्तों, तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आप submit करने के लिए, ये notice आया है, सभी college को दिया गया है, कोकि आपको पता होगा कि आपकी जो परिचाँ open book से हो रहे हैं, तो open book से जो परिचाँ हो रहे हैं, उसी बज़े से दोस्तों, open book की जो copy हैं, उनके साथ में हैं, दोस्तों, आपके practical exams, आपके project exams के अंक भी, साथ ही साथ चाहेंगे, जिससे क्या है, दोस्तों, आपका result जल्दी से जल्दी बन सकेगा, कोकि government ने भी ये बोला है, कि result जितना जल्दी हो सके, उतना जल्दी बनाया जाए, तो इसलिए दोस्तों, क्या हुआ है, दोस्तों, कि university में, बिकरम university में, सभी college को ये आदिश दे दिया है, कि सब आप अपनी college के practical exams, project exams, जितना जल्दी हो सके, उतना जल्दी करवाईए, और 10 दिन के अंदर हंदर, हमें project और practical के अंकों को जल्दी से जल्दी दे दीजे, तो दोस्तों, आपको क्या करना है, कि आपने अगर अभी तक अपनी college में practical exam submit नहीं किये, तो जल्दी से submit कर दी साथ ही कि practical exam कैसे submit होगा, क्या लिखना है, तो दोस्तों, इसके बारे में आपको अपने college से information मिल पाई कि, कि आपको अपने practical में क्या लिखना है, तो मित करना हूँ, आपको पूरी information समझ में आगई होगी, practical exam, project exam के बारे में आप अपने college से contact कर लीजे, वहां से आपको जरो बता है, तो बदो को है पकते समा में आपको इस बदो कि साता पकली, बाया